Hello everyone, Simon this side. आज हम बात करेंगे कि ExportImport बिजनेस में इंटरनेशनल agent का क्या इंपॉर्टेंस होता है, उसके क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस होते हैं, और जब भी उनको हायर करो तो आपको क्या क्या क्वेश्चंस पूछने चाहिए और एक पूरा फ्लो देखेंगे कि ये लोग कैसे काम करते हैं। मैं अभी बात कर रहा हूँ इंटरनेशनल agent की, ब्रोकर की बात नहीं कर रहा हूँ। International broker is different, international agent is different, and आपका इनके ऊपर और एक चीज़ आती है that is called indenting agent. तीनों में नॉमिनल सा डिफरेंस है, तीनों के जो रोल अलग है, बट छोटा सा डिफरेंस है, बट तीनों का एक ऐसे ऐसे यूनिक पॉइंट है ताकि इन तीनों को अलग करते हैं। अगर चैनल पे नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा so that I can create more videos like this, और जिससे मुझे सपोर्ट मिलता है। सो लेट्स स्टार्ट। देखिए कुछ पॉइंट्स बनाए ताकि कुछ चीज़ें आपके लिए स्किप ना हो। So I hope you understand. तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि इंटरनेशनल agent काम कैसे करता है। देखिए जो इंटरनेशनल agents होता है ना, वो रिप्रेजेंट करता है आपके product, आपका जो भी आप export करना चाहते हैं, और विदाउट बाइंग, वो बाय नहीं करता, सिर्फ आपको रिप्रेजेंट करता है किनके सामने, आपके product को पिच करता है। बायर्स हो गया, इंक्लूडिंग आपके डिस्ट्रीब्यूटर्स हो गए, होलसेलर हो गए और रिटेलर्स हो गए, आपके product का पिच करता है उनके सामने। सेकेंड पॉइंट आता है कि इसका जॉब रोल क्या होता है, मतलब आपके लिए क्या करता है एग्जैक्टली। वो सिर्फ बात करता है, आपके पिच करता है कि ये, ये product इस इस india से ये, ये बंदा export करने वाला है, और बाकी का सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होती है। मतलब आपका ऑर्डर डिलीवर करना वहाँ तक, आपके डॉक्यूमेंटेशन पार्ट हो गया, आपका सेलिंग प्राइस वगैरह सारा सारा ए टू जेड आपको इनवॉइस हो गया, डिलीवरी कैसे करनी है, पेमेंट कलेक्शन कैसे करना है, वो सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका है। तो वो सिर्फ आपको इंट्रोड्यूस करवाएगा काइंड ऑफ। उसके बाद और कमीशन चार्ज करेगा उसके बदले में। उसके बाद एक बेनिफिट आता है इंटरनेशनल agent का कि आपको लोकल मार्केट का इनपुट बता देगा कि एग्जैक्टली लोकल मार्केट में काम कैसे हो रहा है, कैसे चीज़ें चलती है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके ऊपर ध्यान देना जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो ExportImport के एजेंट्स होते हैं ना, सेल्स agent, कोई कोई एजेंट्स आपको रिक्वेस्ट करेगा कि मंथली रिटेनर चाहिए करके, मतलब आपका ब्रांड रिप्रेजेंट करने के लिए मंथली रिटेनर मांगते हैं। मतलब इसमें क्या क्या चीज़ें आती है, तो एक इसका आता है कॉस्ट ऑफ ट्रैवलिंग का और and sales and sales calls के लिए। मतलब वो क्या बोलते हैं कि मैं आपके बिहाफ पे यहाँ पे जाके मीटिंग करके आ रहा हूँ, तो आने जाने के एक्सपेंसेस आपसे मांगेगा, वो रिक्वेस्ट करेगा कि मुझे ये, ये चाहिए, अपार्ट फ्रॉम कमीशन, कमीशन के अलावा ये चीज़ें मांगेगा। और मैंने आज इतनी कॉल्स किया था, इतने का वो चाहिए, ये चाहिए। तो इसके ऊपर आप फोकस करना कि आप पहले क्लियर करो कि सिर्फ product के ऊपर कमीशन ला के दोगे या ये भी चार्जेस आप बियर करने वाले, या तो आप अपने india से भी डेटा देके उसको वहाँ पे विजिट करवा सकते हो, उसके खुद का भी नेटवर्क होता है। तो ये चीज़ें वो मीटिंग्स करना, कॉल्स करना, इस चीज़ के पैसे मांग सकते हैं। मैक्सिमम टाइम ये कमीशन बेसिस पे काम करते हैं जो एजेंट्स होते हैं। तब इसके देखेंगे हम कि प्रोस क्या है, मतलब एडवांटेजेस क्या है। देखिए आपका पूरा कंट्रोल होता है कि आपके ब्रांडिंग के ऊपर आपके मार्केटिंग कैसे करना है एंड प्राइसिंग कौन सी देनी है। आपको ये चीज़ें बना के सिर्फ उसको देना, तो एक प्लस पॉइंट हो गया कि सारा कंट्रोल आपके हाथ में होता है। इस पे सिर्फ कमीशन पे ही काम करना है, एग्रीमेंट वगैरह पे जाके कि आपको महीने का इतना देंगे वो देंगे, आप इसको अवॉइड कर सकते हो। तो ये एक सेकंड पॉइंट हुआ। थर्ड आता है कि कमीशन तो दो, इसके अलावा एक बेनिफिट होता है कि इसके पास ना बहुत लिमिटेड एक्सेस होता है डिस्ट्रीब्यूशन शिप का। मतलब जो डिस्ट्रीब्यूटर का कैसे नेटवर्क होता है कि एक डिस्ट्रीब्यूटर वो मल्टीपल लोगों को वो करता है, इसके बाद लिमिटेड एक एक्सेस होता है, सो दैट एक ये प्लस पॉइंट भी है और इसका नेगेटिव पॉइंट भी है। प्लस पॉइंट ये है कि ये आपके फोकस product के ऊपर ज़्यादा फोकस कर पाएगा क्योंकि लिमिटेड एक्सेस है उसके पास डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का, तो ये इसका एक प्लस पॉइंट है। अभी एक नेगेटिव पॉइंट की बात करेंगे कि जैसे मैंने आपको बताया था कि लिमिटेड एक्सेस है तो इसके रिसोर्सेस लिमिटेड होते हैं, ये नेगेटिव पॉइंट बता रहा हूँ अभी। डिस्ट्रीब्यूटर से कम इसके पास नेगेटिव, डिस्ट्रीब्यूटर से कम इसके पास नेटवर्क होता है, तो एक ये डिसएडवांटेज हो गया। सेकेंड चीज़ ये आती है इसमें कि कमीशन बेसिस पे जब भी लोग कोई काम करते हैं ना आपके लिए, तो वहाँ पे ना कमिटमेंट की बात आ जाती है कि जब वो सेल्स लाएगा तो कमिटमेंट इतना फुलफिल नहीं कर पाता है कोई कोई agent कि हाँ जब भी कहीं से ऑर्डर आया तो मतलब फुल फ्लेज नहीं दे पाता, अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाता है। तो वहाँ पे फिर आपके product का export होना थोड़ा सा डिफरेंस हो जा, मतलब डिफ्रेंशिएट हो जाता है कि बाकी लोगों को हो रहा है आपका नहीं हो रहा है कमीशन पे, क्योंकि यहाँ पे कमीशन बेसिस पे जब काम आएगा तो करेगा, ऑर्डर्स नहीं आएगा तो नहीं करेगा। तो एक ही डिसएडवांटेज है। यहाँ पे कैसा होता है कि हर चीज़ आप ही को देखना होता है, मतलब ये पर्सन क्या करेगा, ये पर्सन है इनका इतने इतने का ऑर्डर है, आप इनसे बात कर लो, ईमेल आईडी वगैरह आपकी मीटिंग्स करवा देगा, सारी चीज़ें। बाकी everything is done by your side, which include आपके ऑर्डर्स फिल करने है ना, कलेक्टिंग ऑफ पेमेंट्स हो गया, और managing all sale export channel, सब सब everything is done by you. ठीक, ये एक डिसएडवांटेज है कि उसका कुछ रोल ही नहीं होता। एक दूसरा डिसएडवांटेज आता है इसका कि पेमेंट के रिगार्डिंग, ठीक है, फिर या तो करेंसी फ्लक्चुएट होता है इसमें, तो किसी का है नहीं होल्ड, तो एक वो डिसएडवांटेज है। एक होता है product रिजेक्शन होता है, तो वो बोलेगा कि मेरा कुछ नहीं, मतलब आप देखो और आपका बायर देखो, माई रोल वॉज, मतलब agent बोलेगा कि मेरा ये काम था कि आपको बायर से मिलाना, तो ये इसके ऊपर आपको बात करनी पड़ेगी कि आपके बायर ने product रिजेक्ट किया तो आप क्या करोगे उसके ऊपर, मतलब इंश्योरेंस होगा that is a different story, but आपको पूछना पड़ेगा। या वारंटी क्लेम्स का, पेमेंट का भी रिस्क वो नहीं लेता है, आपको अपने चीज़ें पता होगी कि किस पेमेंट टर्म पे आपको वो, आपको पता होगा कि एलसी का क्या कॉन्सेप्ट है, कितना परसेंट एडवांस लेना है, तो आप उसके ऊपर वर्कआउट कर दीजिएगा। एक मेन डिसएडवांटेज आता है कि आप मार्केट लूज करते हो, क्योंकि सपोज करो कि मैं एग्रो product से हूँ या तो किसी भी इंडस्ट्री से हो जहाँ पे मुझे export करना है, तो मेरे जैसे और तीन चार अगर एक्सपोर्टर मिल जाए उसको डिफरेंट इसके, तो एक चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करेगा वो, वो जहाँ पे जिसको जितना अच्छा कमीशन मिलता है वो सबसे पहले वहाँ पर रिप्रेजेंट करेगा। अपार्ट फ्रॉम दैट आपका प्रेजेंटेशन कितना इंपॉर्टेंट है, आपका काइंड ऑफ product कैटलॉग कितना इंपॉर्टेंट है, आपकी वेबसाइट और आप कितना अच्छा रिप्रेजेंट करते हो, ये भी मैटर करता है। तो आपसे बेहतर कोई हुआ तो सबसे पहले उसको प्रेफरेंस देकर और आपका, आपको ही कंपटीशन मिल जाएगा, तो लोकल मार्केट में आपके शेयर्स कम हो सकते हैं उसके चक्कर में।
अब दूसरी चीज़ें क्या होती है कि अपार्ट फ्रॉम कमीशन ना, ये agent आपको बता ना महीने का खर्चा मांग लेते हैं कि आपके विजिटिंग चार्जेस हो गए, है ना, पर्सनल विजिट करके आए और आपके कॉल्स के चार्जेस, तो ये एक्सपेंसिव पड़ जाता है समटाइम्स, क्योंकि आपको महीने का भी देना है, उसका कमीशन भी देना है और ये एक्सपेंसेस भी बियर करने हैं। तो इसके ऊपर आप फोकस कर लेना कि एग्जैक्टली पहले ही क्लियर करके रखना कि कहाँ पे क्या बात करनी है आपको। अपार्ट फ्रॉम दैट कि जब ये कॉस्टली चीज़ें पड़ती है ना, तो ये ना टारगेट अचीव करने में कभी कभार फेल हो जाते हैं। सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, जब आपको, आप उनको आने जाने का ये चीज़ें करते हो, सब एकदम लाविश लाइफ चल रही होती है ना, तो कभी कभार जब ये टारगेट ही अचीव नहीं कर पाएंगे ये लोग, तो आपको ये चीज़ें आपको ही को कॉस्टली पड़ेगी। अब क्वेश्चंस आना चाहिए कि आप खुद से पूछो कि आपको agent की क्या ज़रूरत है, मतलब इससे एक्सपेक्टेशन क्या रखते हो आप कि वो क्या कर सकता है और आप क्या दे सकते हो। मतलब आपको ये product है उससे क्या एक्सपेक्टेशन रखते हो, पहले खुद के मन से बना लो जब भी agent हायर करना हो तो। उसके बाद पता चल गया कि मुझे उससे ये काम करवाना है, फिर देखो कि ये चीज़ें कैसे वर्केबल है। ये दो चीज़ें पूछने के अलावा अब agent को क्या पूछना है आपको, इसके ऊपर कुछ बात करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आता है कि उसको पूछो कि सपोज करो मेरा एग्रो के स्पाइसेस का product है, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल मेरा, मैं स्पाइसेस में डील करता हूँ, तो उसको पूछो कि आपने इस सिमिलर product में आपका कितना एक्सपीरियंस है। ये फर्स्ट क्वेश्चन होना ही चाहिए कि सिमिलर product में आपका कितना एक्सपीरियंस है, फर्स्ट। दूसरा पूछो कि आपकी मार्केटिंग एंड सर्विसेज की क्या स्ट्रेंथ है, आप मतलब ऐसा क्या करोगे आप, ताकि आपको भी तो पता चले कि वो जो मार्केट में देने वाला है क्या पिच करने वाला है, किस तरह से मार्केटिंग करेगा। आप पूछ सकते हो, ये चीज़ उसको बताना इंपॉर्टेंट है, तभी आप उसको हायर करोगे। मेन क्वेश्चन है कि आप मार्केटिंग एंड सर्विसेज की आपकी क्या स्ट्रेंथ है, कि आपकी मोनोपोली किस चीज़ में है। तीसरा पूछो कि आप कितने टाइम से agent का काम कर रहे हो, पता चले कि नया नया agent बना, पता है नहीं है उसको किस चीज़ का कि हाँ भाई इधर से कमीशन मिल रहा है उधर से commission. So you should ask them कि आपको कितने साल से आप agent का काम कर रहे हो। चौथा आता है कि आपके पास कोई सक्सेसफुल क्लाइंट है क्या, जैसे आप agent का काम करते हो तो आज से पहले आपका प्रीवियस काम क्या है, आप क्लाइंट का नाम नहीं मांगे तो चलेगा, बट उससे एटलीस्ट पूछो तो सही कि आपकी सक्सेस स्टोरी क्या है, मतलब आज तक आपने कितने लोगों को ये export import में agent का काम कर रखा है, ठीक है। इसके बाद आप ये बताओ कि अगर आपको हमारे जैसे और किसी लोगों ने export import export के बिजनेस में सिमिलर product में किसी ने अप्रोच किया तो उसमें कंफ्लिक्ट क्या क्या आ सकते हैं, मतलब किसको प्रेफरेंस देंगे। आप पूछो ये कि सिमिलर और लोगों ने अप्रोच किया तो what will be your first thing to do, कि आप क्या करोगे, मतलब कि चॉइस क्या रहेगी, आप हमारे साथ कंटिन्यू करोगे या उनके साथ करोगे, या एक ही पर्सन को हम दोनों के आप product का वो कैटलॉग सेम कैटलॉग दे दोगे, एग्जैक्टली कैसे काम करोगे आप, ये पूछो, ठीक।
एंड आपका प्रोजेक्शन क्या है कि ये पूरा जो साइकिल है जब हम काम कर रहे हैं export का और आपके हिसाब से, तो आपकी डिलीवरी टाइम पूछो कि आप कितने टाइम तक आप इसको डिलीवर कर सकते हो ये product को, कितने टाइम बाद कितने क्लाइंट्स ला सकते हो, कितने का कितने कंटेनर्स आप ब्रिंग कर सकते हो, ये चीज़ें पूछो। आइदर आप जूम मीटिंग पे कर सकते हो, कॉल्स पे कर सकते हो, वीडियो कॉल पे कर सकते हो। So it's totally up to you. I hope आपको थोड़ा सा समझ आया होगा। एंड uh, मेरा ExportImport के आजकल मैंने ट्रेनिंग सेशन स्टार्ट किया, so you can join my training session. Number मेरा डिस्क्रिप्शन पे है, so you can call me any time. And thanks for watching this video, have a great day. और कुछ भी अगर डाउट है ExportImport के regarding, you just give me a call so I can explain you in better way. Agent का वीडियो अपकमिंग आने वाले टाइम पे exportagent की वीडियो की बात करेंगे कि सॉरी ब्रोकर की बात करेंगे कि ब्रोकर में क्या क्या चीज़ें होती है और क्या नहीं। सो आई होप इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys, thank you.